Hello and welcome to fun learning. आज की वीडियो में हम pole vault के बारे में पढ़ेंगे, इसकी measurement और रूल के बारे में हम अच्छे से इस वीडियो में पढ़ेंगे। इससे पहले आप मुझसे फेसबुक, Instagram और टेलीग्राम पर इन आईडीज़ के द्वारा जुड़ सकते हैं और इन सब का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। इसमें देखिए, सबसे पहले हम landing area की measurement करेंगे। इसमें कुछ इस तरीके से जैसा आप इमेज में देख रहे हैं उस तरीके का इसमें landing area रहता है। इसके ऊपर एक Cross Bar लगी रहती है जिसको पार करना होता है खिलाड़ी को। जैसा हमने हाई जंप में पढ़ा था, खिलाड़ी दौड़ कर आता और Cross Bar को पार करके लैंड कर जाता है। Pole vault में भी ऐसा ही होता है, लेकिन इसमें एक पोल की मदद से हम इस हाइट तक पहुंचते हैं, Cross Bar तक पहुंचते हैं और फिर उसको पार करके लैंड कर लेते हैं। चलिए पहले हम इसकी measurement कर लेते हैं। इसका जो landing area रहता है ये छः बाय छः मीटर का रहता है, यानी इसकी लेंथ और विड्थ कितनी रहती है, छः छः मीटर। ये हम बात कर रहे हैं इंटरनेशनल कंपटीशन के अंदर। अगर यहाँ पर official कंपटीशन हो रहे हैं या वर्ल्ड एथलेटिक्स के अंदर कंपटीशन हो रहे हैं तो इसकी लेंथ और विड्थ छः छः मीटर से कम नहीं होनी चाहिए। और बाकी के जो कंपटीशन होते हैं उसमें पाँच बाय पाँच मीटर इसकी लेंथ और विड्थ रहनी चाहिए, इससे कम नहीं होनी चाहिए। और इसकी हाइट कितनी होनी चाहिए, जो इसमें ये मैट लगा रहता है इसकी हाइट रहेगी ज़ीरो पॉइंट एट मीटर या एट्टी सेंटीमीटर इसकी हाइट रहती है। और इसके अलावा देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक Planting Box इसको बोलते हैं, Planting Box या स्टॉप बॉक्स इसको बोलेंगे। यहाँ से लेकर इस landing area तक का डिस्टेंस कितना रहेगा, ये जो स्लोप रहेगी ये दस से पंद्रह सेंटीमीटर की रहेगी। और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इस तरह से एंगल बन रहे हैं कि ये एंगल बनते हैं पैंतालीस डिग्री के। और इसके अलावा ये जो आगे वाला हिस्सा है ये दो मीटर का होना चाहिए, इससे ये ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और उसके बाद इसका जो Runway होता है, Runway की लेंथ कितनी होती है, ये होती है चालीस से पैंतालीस मीटर। ये यहाँ तक मेजर की जाती है स्टॉप बॉक्स तक, चालीस से पैंतालीस मीटर लंबा Runway होता है। और इसमें इसकी जो विड्थ रहती है Runway की वन पॉइंट टू टू मीटर इसकी विड्थ रहती है। और ये जो लाइनें लगी रहती है Runway की ये वाइट कलर की होनी चाहिए। और इसकी थिकनेस या मोटाई कितनी होनी चाहिए, पाँच सेंटीमीटर। उसके बाद है Planting Box. आप इस इमेज में यहाँ पर देख सकते हैं, ये आपको जो दिखाई दे रहा है ये है Planting Box और ये मेटेलिक होता है, कठोर धातु का ये बना होना चाहिए। और ये Planting Box किस लिए लगाया जाता है, ये टेक ऑफ लेने के लिए होता है।
इसमें क्या होता है, देखिए खिलाड़ी Runway से दौड़ते हुए आएगा और यहाँ पर वो अपने पोल को फंसा देगा और फिर ऊपर उठ जाएगा उस पोल की मदद से। इसकी जो measurement होती है, इसकी लेंथ कितनी होती है, 1.084 मीटर, और इसके जो पीछे वाले भाग की जो विड्थ रहती है वो 0.408 मीटर होती है और ये आगे की तरफ से रहता है 0.60 मीटर। और यहाँ पर देखिए इसका जो कोण बनता है, ये वाला, इसका एंगल बनता है 120 डिग्री का। और इस तरफ को इसका कोण देखिए, ये 105 डिग्री इसका एंगल बनता है। और, और आप देख सकते हैं ये वाला भाग जो है थोड़ा ज़्यादा चौड़ा है और ये वाला थोड़ा सा कम चौड़ा है। तो जो नीचे वाले भाग की चौड़ाई इसकी 15 सेंटीमीटर होती है। और इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं एक एंगल यहाँ पर भी बन रहा है, इसमें ये एंगल बनता है 30 डिग्री का। फिर उसके बाद है Cross Bar. Cross Bar जैसा हमने हाई जंप में पढ़ा था, ये फाइबर ग्लास की बनी रहती है और कोई भी दूसरे सुटेबल मटेरियल की बनी होनी चाहिए, लेकिन मेटल की नहीं होती है। और इसकी जो लेंथ रहती है वो 4.50 मीटर होती है और इसका वेट होता है 2.25 केजी और इसका डायमीटर होता है 30 एम एम। अगर ये राउंडेड है तो 30 एम एम इसका डायमीटर होगा। अगर ये स्क्वायर में है तो इसके हर एक भाग की जो लेंथ और विड्थ रहेगी 30 30 एम एम ही ये रहेगी। फिर नेक्स्ट हम पोल की measurement देखते हैं। इस तरीके का इसमें पोल होता है, देखिए जैसा इस इमेज में आपको दिखाई दे रहा है। और ये पोल किसी भी मटेरियल का ये बना हो सकता है, किसी भी कॉम्बिनेशन ऑफ मटेरियल का हो सकता है और ये किसी भी लेंथ और डायमीटर का हो सकता है, यानी कि इसकी जो लंबाई और व्यास होता है ये कुछ भी हो सकता है। ये खिलाड़ी के हिसाब से बनाए जाते हैं। इसका बेसिक सरफेस जो होता है वो स्मूथ होता है, ये फ्लेक्सिबल होता है। आप इस इमेज में देख सकते हैं काफ़ी फ्लेक्सिबल ये होता है। खिलाड़ी इसको खींचकर इस तरीके से ऊपर उठते हैं और इस पोल को जहाँ से पकड़ते हैं, जहाँ से ग्रिप करते हैं, वहाँ पर टेप भी लगाई जा सकती है हाथ को बचाने के लिए, हाथ को प्रोटेक्ट करने के लिए। और इस पोल के बॉटम पे भी कोई भी मटेरियल या फिर टेप लगाई जा सकती है इस पोल को प्रोटेक्ट करने के लिए। और खिलाड़ी जो है वो अपने ही पोल का यूज़ कर सकता है, दूसरे एथलीट के पोल को वो यूज़ नहीं कर सकता है बिना उसकी परमिशन के। फिर अब हम इसके रूल के बारे में पढ़ते हैं। इसमें देखिए जैसा हमने हाई जंप में भी पढ़ा था, कंपटीशन से पहले जो चीफ जज रहते हैं वो पहले ही हाइट अनाउंस कर देते हैं Cross Bar की कि कितनी रहनी चाहिए। इसी तरीके से pole vault में भी होता है और खिलाड़ी चाहे तो उस हाइट को, उस चैलेंज को एक्सेप्ट कर सकता है या तो उसको पास कर सकता है। इसमें भी खिलाड़ी वोल्टिंग किसी भी हाइट से स्टार्ट कर सकता है जो कि पहले रेफरी के द्वारा अनाउंस की गई थी।
और हर एक हाइट के ऊपर खिलाड़ी को तीन तीन ट्रायल दिए जाते हैं। अगर खिलाड़ी इन तीन ट्रायल के अंदर भी उस हाइट को क्लियर नहीं कर पाया तो उसको उस टूर्नामेंट से ही वो बाहर हो जाएगा। Pole vault के अंदर जो खिलाड़ियों का वेट होता है वो कोच के द्वारा वेरीफाई किया जाता है और स्कोरिंग फॉर्म के ऊपर उनके नाम के आगे मेंशन करना ज़रूरी होता है। फिर है इसमें टाइम लिमिट। Pole vault में कितना टाइम दिया जाता है? हर एक एथलीट को परफॉर्म करने के लिए एक मिनट का टाइम यहाँ पर दिया जाता है। ये होता है अगर यहाँ पर खिलाड़ी तीन से ज़्यादा होते हैं। अगर परफॉर्म करने वाले पार्टिसिपेंट जो होते हैं वो तीन से कम होते हैं, तीन या तीन से कम होते हैं तो हर एक खिलाड़ी को दो मिनट का टाइम दिया जाता है अपना परफॉर्मेंस के लिए। फिर कुछ कंपटीशन रूल हम यहाँ पर देखते हैं। जो में खिलाड़ी कोई भी वेट या कोई आर्टिफिशियल एड का यूज़ नहीं कर सकता है और खिलाड़ी इस तरह के शूज़ नहीं पहन सकते हैं जो कि उनको अनफेयर एडवांटेज दे रहे हो, जो इनएप्रोप्रिएट होते हैं। और खिलाड़ी अपने हाथ और उंगलियों पर टेप नहीं लगा सकता है। अगर कोई कट लगा हो या कोई चोट लगी हो तब वो ऐसा कर सकता है, तब वो टेप लगा सकता है प्रोटेक्ट करने के लिए अपने घाव को, लेकिन अदरवाइज़ वो यहाँ पर टेप का यूज़ नहीं कर सकता है। हाँ, अपनी रिस्ट पे, अपनी कलाई पर वो ऐसा कर सकता है, टेप यूज़ कर सकता है। हाँ, खिलाड़ी अगर चाहे तो कोई दूसरा सब्सटेंस से अपने हाथ पर या पोल पर वो लगा सकता है जो कि उनकी ग्रिप को बेटर करे, या खिलाड़ी जो है वो ग्लव्स का भी प्रयोग कर सकता है। ये तो जैसा हमने पढ़ा, खिलाड़ी अपना ही पोल उसको यूज़ करना चाहिए, दूसरे एथलीट का पोल वो यूज़ नहीं कर सकता है बिना परमिशन के। और कंपटीशन से पहले कोच के लिए ज़रूरी होता है कि वो वोल्टर का वेट और पोल की रेटिंग को वेरीफाई करे। और खिलाड़ी जब पोल को रिलीज़ कर लेता है उसके बाद, अब देखिए खिलाड़ी यहाँ से कूद के आएगा और यहाँ पर क्या करेगा, पोल को वो रिलीज़ कर देगा और फिर यहाँ से वो जंप कर लेगा landing area के ऊपर। और जब वो यहाँ से पोल को रिलीज़ कर देगा उस तो उसके बाद कोई भी उस पोल को टच नहीं कर सकता है, खिलाड़ी खुद भी फिर उस पोल को टच नहीं कर सकता है जब तक ये पोल Cross Bar से दूर ना गिर जाए। फिर नेक्स्ट है, पोल अगर टूट जाता है, ठीक है, अगर ट्रायल के दौरान पोल टूट जाता है तब उसको फॉल नहीं माना जाएगा और उसको दूसरा चांस दिया जाएगा। फिर है देखिए टाई अगर हो जाता है, खिलाड़ी जो सबसे ज़्यादा हाइट यहाँ पर पार कर जाएगा उसके अलावा कोई भी दूसरा उस हाइट को पार नहीं कर पाएगा तो वो जीत जाएगा। लेकिन अगर दो खिलाड़ियों के बीच में यहाँ टाई हो जाता है, दोनों ही बराबर हो जाते हैं उस हाइट के ऊपर, तब यहाँ पर डिसीजन कैसे होता है।
तो इसमें भी देखा जाएगा कि सबसे कम अटेम्प्ट में किसने उस हाइट को पार किया है। और फिर अगर तब भी टाई नहीं टूटता है तब देखा जाएगा पूरे टूर्नामेंट के अंदर किसके सबसे कम मिस हुए हैं। अगर उसके बाद भी टाई नहीं टूटता है तो वो जंप ऑफ के द्वारा फिर टाई ब्रेक होता है, जिसमें क्या होता है हर एक खिलाड़ी को एक एक चांस दिया जाता है हर एक हाइट के ऊपर। अगर दोनों ही खिलाड़ी इस जंप को क्लियर कर लेते हैं किसी निश्चित हाइट पर तो, तो अगली हाइट के लिए यहाँ पर दो Cross Bar की हाइट को बढ़ाया जाएगा और फिर यहाँ पर जंप होंगे। अगर इनमें से कोई एक खिलाड़ी जंप नहीं कर पाया, इस हाइट को क्लियर नहीं कर पाया, तब यहाँ पर दूसरा खिलाड़ी विनर हो जाएगा। अगर दोनों ही खिलाड़ी किसी हाइट के ऊपर जंप को क्लियर नहीं कर पाते हैं तब यहाँ बार को नीचे किया जाता है थोड़ा और फिर यहाँ पर दोबारा से इस तरह से ही जंप करवाया जाएगा और ये चलता रहेगा। एक एक चांस हर हाइट पर उनको दिए जाएंगे और इस तरीके से विनर यहाँ पर निकल जाएगा। फिर नेक्स्ट है फॉल। देखिए क्या होते हैं pole vault के अंदर। अगर खिलाड़ी के द्वारा उसकी पोल से या उसकी बॉडी से ये Cross Bar गिर जाती है अपनी ओरिजिनल पोजीशन से, तब वो फॉल जंप माना जाएगा। और Cross Bar तब तक नहीं गिरनी चाहिए जब तक खिलाड़ी इस landing area को छोड़कर नहीं चला जाता। अगर इसको छोड़ने के बाद Cross Bar गिर जाती है तब वो फॉल नहीं होगा, लेकिन अगर खिलाड़ी इस landing area के ऊपर ही है लेकिन Cross Bar गिर जाती है तब वो फॉल माना जाएगा। और खिलाड़ी इस Cross Bar को क्रॉस करने से पहले ग्राउंड को या landing area को अपने पोल से अपनी बॉडी से टच नहीं कर सकता है। अगर अगर वो ऐसा करता है तब वो फॉल माना जाएगा। कई बार क्या होता है खिलाड़ी Cross Bar को तो क्रॉस कर लेता है अच्छे से, लेकिन वो यहाँ पोस्ट को या अपराइटस को टच कर लेता है, उसको हिला देता है और फिर Cross Bar गिर जाती है। अगर ऐसा होता है तब भी वो फॉल ही माना जाएगा और खिलाड़ी का तब भी फॉल ही माना जाएगा अगर वो अपने इस नीचे वाले हाथ को इस ऊपर वाले हाथ से ऊपर ले जाता है या फिर अपने ऊपर वाले इस हाथ को ऊपर की तरफ को मूव करता है तब भी वो फॉल ही माना जाएगा। नेक्स्ट है इसके official. इसमें चीफ जज होते हैं जो कि पूरे कंपटीशन को देखते हैं, measurement को वेरीफाई करते हैं और इनके पास दो फ्लैग रहते हैं, वाइट और रेड फ्लैग होते हैं जो कि इंडिकेट करता है, वाइट फ्लैग इंडिकेट करता है इसमें वैलिड ट्रायल को और जो रेड फ्लैग होता है वो इसमें इंडिकेट करता है फेलियर ट्रायल को। इसमें दो जजेस रहते हैं, दोनों ही एक एक साइड में रहते हैं। एक इसमें स्टॉप बॉक्स के पास पीछे लाइन पे रहता है जो कि यहाँ Cross Bar को रिप्लेस करने में हेल्प करते हैं। ठीक है, अगर वो Cross Bar गिर जाती है तो चीफ जज की असिस्ट करेंगे उसको रिप्लेस करने में। और वो यहाँ जो खंबे लगे रहते हैं, अपराइटस होते हैं, उनको यहाँ पर ठीक से प्लेसमेंट इसकी हो, इसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
और उसके अलावा इसमें रिकॉर्डर होते हैं या स्कोरर बोल सकते हैं, जो कि स्कोर लिखते हैं, रिजल्ट शीट बनाते हैं और यहाँ पर अपराइटस की पोजीशन को भी बोलते हैं और हर एक एथलीट को भी बुलाएंगे और एक इसके साथ अनाउंसर रहेगा। और इसके अलावा यहाँ पर अपराइटस की पोजीशन को भी ये रिकॉर्ड करेंगे। और इसमें स्कोर बोर्ड जज रहते हैं जो कि स्कोर बोर्ड का चार्ज इसके पास रहता है। फिर टाइमिंग जज होते हैं जो कि क्लॉक इंडिकेट करेगा एथलीट को, क्योंकि इनके पास जो है वो एक निश्चित समय होता है, एक लिमिटेड टाइम होता है ट्रायल को पूरा करने में। और एक जज इसमें रहता है जिसके पास एथलीट का चार्ज रहता है। तो ये था वीडियो। इसके साथ ही हमारा यहाँ जंपिंग इवेंट भी कंप्लीट हो जाते हैं। अब आगे हम थ्रोइंग इवेंट के बारे में पढ़ेंगे। I hope आपको यहाँ तक अच्छे से समझ में आया हो। ये वीडियो आपको अच्छी लगे हो, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप तक आने वाली सारी नई वीडियो की अपडेट पहुँचती रहे।